भर्तियता, स्वदक्ता, संस्थिती और अध्यावित्ता के भजावार, अज के हमारे निक्षस्वी बव्ता, श्री संजीर सान्याज़ जी, हमारे दीच लोपस्तित, श्याद्ब अध्याप्रसाद पांडे जी. आज के इस कारगर्कम के जहां तक मैं जाबता हूँ उस्थितार उस्थितार उस्थित गानेशन के चोड़े जी. हमारे विज्यान सुर्थान के सभी अध्यापत गर्ण तो पर पेंज पुताथी अगर यहां पर हैं तो अन्य विभागों से आई हुए अध्यापत तो दिशात इवं सभी भारतिय संस्कुति भारतिय सबिता कि प्रफी रूची रखने वाले सभी सुधी जान मेरा यह सो भाग्य है कि आज तुझे तोसे ज्यानेश्व चौबे जी के सवजन्य से आज का यह अध्यान सुनने का उसे मिला और ऐसा सागरवित गाठ्यान एक अर्थशास्त्री बारा दिया जाना अपने आपने विशेष बहत पर रखता है विश्विश्टाव कर ताशी हिंदु विश्विध्यालय के इस बेद विज्ञान संस्थान में इसका आज़न बहुत ही समीचीन है क्योंकि श्री सान्याव जी ने वेगों से बहुत सारे उध्णन दिये और जो विज्ञान की बाते हैं विज्ञान का वोड है उसका जो एसंस है वो है साग्षि एविडेंस बिना एविडेंस के विज्ञान में कोई बात नहीं कही जाती तो आज इस वेविज्ञान केंद्र में वेव की उप्तियों को लेकर के उसको साक्षि मान करके उसके नावा और बहुत सारे आधिकारी गंतों से साक्षि लेकर के श्री सान्याव जी ने अपनी बात यहाँ पर रखी मैं इस विज्ञान का बहुत जहन ग्याता तो नहीं हूँ लेकिन हर एक भारती इस विज्ञान में जरूर उची रखता है भारती इसनस्कृती भारती आध्यातिता में उसकी उची होनी चाहिए और उसी प्रकात में बहुत उंची ऋच मेरी भी है यह जो आईडेन्टिटी की बात है कि हमारे आईडेन्टिटी इस देश के साथ है इस Спrakष के साथ हैं इस मंड के साथ है इस जाती के साथ है, शायर्ट जो हमारे हाथ्यात के गुलो है, वो इस आइडेंटिटी से बाहर निकलने की बात है, अगर हम प्रोस्तो ग्यानेक्ष्ट चौदे जिस से पूछे हैं, कि हम कहां से आएं, नाहिर है हमारे माता के बात, वो कहां से आए, वो उसके माता के बात है और अगर ये प्रोश्न आगे बढ़ता चला जाएगा, तो शायर्द आप अफ्रिका पहुंद है, आप अफ्रिका, जहां से की मनुष्य का विकास हुआ, उसक्त कौन सधर्म था, कौन सी आइडेंटिटी था, वो ना से पानाव उस धर्म कुड़ेंगेंगेंगेंगेंगे जर्षा मैंने जानने की कोशिश की है, ये जो सारी की सारी, चाहे British वाये, हमारे यहां पर गुगल आए, और आज हम अपने आपको उससे निकालने की को कोशिश कर रहे हैं, जो ये बात है कि अगर इतिहास है, शिकार का और शिकारी को में रिखा है, लेकिन अगर शेरों इ कि इतिहास कुछ अलग होता है लेकिन आपका ध्यार इस बात करना चाहता हूं कि जब इतिहास दिखा जाता है तो एक विशेश विचार को आगे बरहानी के लिए किया जाता है जो बस्तु सिती है उसका गिलर्ड जो सब्य है वह बहुत पम लिखा गया को कि इतिहास दिखा गया राजे महराजाम के द्वाला उनकी प्रशंसा में लिखा गया जो बहुत सारे हमारे मज्ज थे उसमें भी कुछ-कुछ बहुत सारे जो साभू लोग थे वह सांसायक्ता से उन्हें प्रशंसा की आवशक्ता नहीं थी लेकिन बहुत सारे ऐसे लोग थे उन्होंने मच बनाए और एक पचात असार किया इसमें क्या सही है क्या नहीं है इसमें पढ़ना चाहता है लेकिन मैं यह पहना चाहता हूं कि अगर हम पुरे विश्व में लोगों को देखें तो हरे जो मनुष्य के चहें हैं यह सारे के सारे बिलियोंस अफ लोग सब के चहें आलगर हैं तो इसकी बाद अगर हम छोड़ देखें इतने यूनिकनेस है लेकिन उस यूनिकनेस के कोड में एक ऐसी चीज है क्यों हमें जोड़ अगर रामकृष्ण हमारे गोश्थ है उन अगर आप इस प्रकार से आगे बढ़ते जाएंगे तो आपको इस चीज का हैसास होगा कि जो पूरी की पूरी मालवत्ता है यह एक दूसरे से जुड़ी हुई है एक और था जिसके वो इवलूशन है इवलूशन ही सकते है जिसने भी एवलूशन को रोपने का प्रयास किय वो आगे नहीं बढ़ता है लेकिन हमारी जो संस्क्रति थी हम फिर्ट हमारी की बाद कर रहे हैं हम अपने आपको ऐड़ेंटिफाइ करने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन यह मामनी एक स्वाभारिक बात है कि हम अपने आपको किसी चीज के साथ जोड़ते हैं जो हमारी अध् रूप के साथ फुड़ा गोड़ा, चाहे वो देश हो, चाहे वो जटि हो, चाहे संस्कृति हो, लेकिन हमारी अध्यप्निक्ता नाम और रूप से पढ़े जाती है, ऐसा क्ट्व जो हम सब को जोड़ता है, उस क्ट्व की बाद करनी की बाद हमारी आध्यात्रिक्ता करती है यह जो विविन्न का हम देखते हैं उससे हख करके हमारी आध्यात्रिक्ता एसंस की बात करती है यह ऐसा क्या है जो हमारे ने भी है तुम्हारे ने भी आम ग्रामिमास भी तब तोमस भी यह सारी बाद हमारी अध्यातिक्ता करती है लेकिन आध्यातिक्ता के कौल में उसको अपनी संस्क्रक्री को बचाकर रखना अपने हाँ को अपने अभियान की बात नहीं करता लेकिन एक स्वाभियान जो एक सेल्फरस्ट होती है जो कि आगनी को आगे ले जाती है इसको हमेशा बचाके रखने की आवश्टा है और मुझे ऐसा लगता है कि आज का जो गया अठ्यान है जो कि अविडेंस बेस्ट बाते हैं आपने कहीं आज करते हैं कि मेडिसन की बात एविडेंस बेस होनी चाहिए विश्वास कर आधार वो मेडिसन उसका रवाना नहीं हर चीज का आपको प्रूफ देना है साप्ष देना है और आज जो श्री सान्या जी ने तमाम सारे ग्यंतों से अपने ज्यान अध्यान के जो ज्यान निकाला है ज्यान हमारे सामने प्रस्तुतिया है हमारी सभिता का इसके बारे में हमें ज्यान होना चाहिए इसका अभिबान भी होना चाहिए लेकिन मैं ऐसा मैसूस करता हूं कि ज़ग द्वार अतिहास लिखा जाए तो हमारी जय और पराजय दोनों का भी को होन चाहिए कभी हम सही प्रकार से समय रूप से अपने एक पिहास की जो निवेशी है आने वारे घमिश्री को देपाएंगे कि हम अपने बारे में नहीं कि हम एक समय रखते थे मनुष्य है मनुष्यता है तो उसमें अच्छाई भी होगी कमी भी होगी स्टेंट भी होगी वीजनेस भी होगी उसका सब का सही रूप से अगर हम दिव्पण करें तो शायद हम एक सही चित्र आने वारे जनेरेशन के सामने रख पाएंगे मैं विशिष मैं नहीं सुनता तो शायद ये बात आपके सामने नहीं रखता उन्होंने फोड़ा सा जगजोने की कोशिश की और हम सभी को जगजोने की कोशिश की इतने सारे प्रश्ण हुए और इन प्रश्णों का उन्होंने बहुत रोशक तरीके से और सांका नवी उत्तवी दिया बिश्व जाने की ओर से, अपने संस्थान की ओर से, और चुकि मेरिविक जान संस्थान के निदेशक यहां पेखे हैं, उनकी ओर से भी नहीं अभाद की करता हूं. कि उन्हों ने अभाद की के लिए जान पूझे निदेशक तुसर गादी जी का भी मैं अभाद करता हूं कि उन्होंने हम सब को इस विशेश भवन में ये लाख ज्यान का लाख देने का उस्यद दिया, और अन्ग मैं तुसर ग्यानिश्व जोबे जी का या अभाद करता हूं कि उन्होंने हम सब को यहां पर कख्था, मुझे विश्वास नहीं हो रहा था कि हौल इतना भर जाएगा, तो इसके लिए मैं जाने सो चौबे जी को बहुत और पुदाई देता हूं, और हमारे जो रोज जन्योजक है राणा किताब सिंगी, उनके सन्योजन कम तकी मैं सराहन करता हूं, और आप सबी रोगों के ध्यारिकी, आप सकते उस्त्ता भी, और हमारी सभ्यता और संस्क्रित के प्रती, आप सब के जो लगाव है, उसके प्रती भी मैं आप सब रोगों को धन्यवार देता हूं.